हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, चुस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कहते हैं ना कि अगर आपके रिश्ते अच्छे हैं तो सिर्फ आप पे कुछ टाइम मेहरबानी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा दिन नहीं, क्योंकि भाई उन्हें अपनी जो है बिजनेस चलाना है। ऐसे में फिर जो है रिश्तेदारी में खटास आ जाती है। रिश्तेदारी के जितना किसी को परेशान करोगे, जितना बार बार किसी का दरवाज़ा खटखटाओगे या जितनी बार आप उनसे रिक्वेस्ट करेंगे, रिश्ते में धीरे धीरे दरार उतनी ही ज़्यादा बढ़ जाती है। बातें ज़्यादा होती हैं, बातों में कुछ गुस्से में निकल जाता है, कुछ भड़ास निकल जाती है, लेकिन वो दरारें, वो बातें दिल को लग जाती हैं। ये आपकी आम ज़िंदगी में भी है, स्टारों की ज़िंदगी में भी है, या बिजनेस जो कर रहे हैं उनके ज़िंदगी में भी है, ये सभी के लिए। तो ऐसे में भाई yeh rishta kya kehlata hai स्टार प्लस का जाना माना शो है, या ये कहें सबसे पुराना शो है। स्टार प्लस की पहचान जो है ये रिश्ता से काफ़ी ज़्यादा मिलती जुलती है। rajan shahi की भी पहचान ये रिश्ता से ही है और ये उनका सबसे पुराना शो है, जहाँ पे आप फोर जनरेशन देख रहे हैं। ऐसे में rajan shahi का एक शो नहीं, दो नहीं, तीन शो स्टार प्लस पर देख रहे हैं। rajan shahi अपने शो ज़्यादातर स्टार से ही जुड़ते हैं, बाकी किसी चैनल से उनसे जुड़ना या अपने शो देना उनके लिए थोड़ा सा जो है उन्हें अनकंफर्टेबल लगता है। वो स्टार से ही अपने रिश्ते बना कर रखते हैं और उनके रिश्ते काफ़ी अच्छे भी हैं स्टार से। स्टार उनकी काफ़ी बातों को जो है मान भी देता है। लेकिन बात आती है वो मान जब भी तक देगा जब आपको लगेगा कि भाई आपके शो अच्छा रिस्पॉन्स कर रहे हैं। At this time Star Plus पे जो है anupama शो उन्हें काफ़ी अच्छा trp इनकम सब दे रहा है। लेकिन बात क्या आती है, ऐसी बात क्या हो गई है कि जिसे देखकर आप ये कहेंगे कि यार ये आप क्या कह गए, ये हमारे दिल के करीब की बात नहीं है या ये हमारे लिए बात नहीं है। ऐसे में मैंने आपसे यही कहा कि रिश्ते हों या बिजनेस हो, उन्हें ज़्यादा प्रेशर डालोगे तो रिश्ते टूटने की या जो है रिश्तेदारी या जो भी रिश्ता है उसमें दरार पड़ने की चांसेस ज़्यादा होते हैं। स्टार प्लस ने जो है डिमांड कर दी है कि बातें अनकही हमें लगता है एक नए समय पर अच्छी trp देगा, आप उसके लिए एक न-, अच्छी स्लॉट को एक्सेप्ट कर लीजिए। ऐसे में स्टार प्लस पे rajan shahi जो है बातें अनकही को लॉन्च किया, लेकिन जब से वो आया है स्लॉट किंग तो बन गया है, लेकिन trp जितना देना चाहिए था उतनी नहीं दे पा रहा है। ऐसे में स्टार प्लस को लगा कि भाई देखिए इससे पहले फालतू अच्छी trp दे के गया, बन्नी भी अच्छी दे के गया, साथ निभाना साथिया भी, लेकिन बातें अनकही वो चीज़ नहीं कर पा रहा है जिसे हमसे उम्मीद थी। तो ऐसे में उन्होंने कहा कि मैं इस पे एक नया शो दे रहा हूँ, आप ऐसा कीजिए इस टाइम पे आप जो है नया टाइम ले लीजिए, मतलब कि अपनी बातें अनकही के लिए नया टाइम लीजिए और हमें उम्मीद है वो उस पर अच्छी trp निकालेगा। तो उन्होंने के सामने दो ऑप्शन रखे हैं, सिक्स थर्टी रखा है और इलेवन ओ क्लॉक। अब देखते हैं rajan shahi कौन सी स्लॉट को एक्सेप्ट करते हैं। जहाँ पे गुलखान को मिल रही थी वहाँ पे जो है rajan shahi को जो है ऑफर दिया है दोनों का, जो सा आप चाहेंगे वो। इसे कहते हैं रिश्ते अच्छे, लेकिन रिश्तों में ज़्यादा झुकना भी सही नहीं होता। फिर आता है आपका प्यारा सा yeh rishta kya kehlata hai. भाई rajan shahi से कहा आप फोर जनरेशन दे रहे हैं, हम पूरी आपकी जो है नई जनरेशन को प्यार देंगे और जितनी भी हमें उम्मीद है उससे भी ज़्यादा आप trp निकाल कर देंगे, हमें पूरा यकीन है। आप वो करके दिखाते हैं जो बाकी प्रोडक्शन नहीं करके दिखाते हैं। उसी के बीच में उन्होंने कहा है कि हम ये चाहते हैं कि आप इस बार फोर जनरेशन में किसी पॉपुलर शो का सेकंड सीज़न उतारिए। भाई जो स्टार प्लस पे कोई पॉपुलर सीज़न रहे हैं उनका आप नया सीज़न उतारिए। तो ऐसे में या फिर जो पॉपुलर शो हुए हैं उनका नया सीज़न उतारिए। तो ऐसे में जो है प्यार का दर्द है मीठा मीठा प्यारा प्यारा, आपको उसकी कहानी देखने को मिलने वाली है yeh rishta kya kehlata कि फोर जनरेशन में। इसीलिए उन्होंने कहा कि उसकी trp अच्छी निकल कर आई थी फर्स्ट की, जो हमने रिपीट टेलीकास्ट किया था। तो अब rajan shahi आपको प्यार दिखाएंगे, अरेंज मैरिज दिखाएंगे, पारिवारिक दिखाएंगे और जो प्यार नफरत दोनों सब आपको दिखाने वाले हैं। तो ऐसे में जो है रिक्वेस्ट स्टार प्लस की है, दर्शाएंगे आपके rajan shahi. ऐसे में कहा है कि जो है किसी का कहना है शायद kumkum की कोई पॉपुलर स्टोरी को उठाएंगे, किसी ने कहा है नहीं कुंडली की कोई उठाएंगे, तो वो जी टीवी की नहीं उठाएंगे, अपने ही मोस्ट पॉपुलर शो का सेकंड सीज़न लाने के लिए कहा है और yeh rishta की फोर्थ जनरेशन में। तो ऐसे में जो है प्यार का दर्द है मीठा मीठा प्यारा प्यारा, गूगल पे काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ चल रही है कि उसी का ही ये शो करने वाले हैं। और जो आपने प्रोमो देखा है yeh rishta kya kehlata का, आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या rajan shahi अपने शो की trp निकाल पाएंगे या फिर आपके जो हैं बातें अनकही नई स्लॉट पे trp अच्छी दे पाएगा? कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।